What's up people, welcome back to my channel. My name is Bhaskar. I hope you all are fine. So आज का टॉपिक है अपना menues कैसे ऐड करते हैं, मैनेज करते हैं और डिलीट करते हैं। तो सबसे पहले मेक श्योर कि आपका XAMPP, MySQL और अपाचे सर्वर दोनों आपके रनिंग पे हैं। ओके, उसके बाद क्या करना है आपको, डैशबोर्ड ओपन करना है। तो सबसे पहले लोकल होस्ट, ये तो आपकी वेबसाइट हो गई, आपका प्रोजेक्ट, इसे क्लिक कर लेंगे ओपन करने के लिए, रिजल्ट देखने के लिए। देन सेकंड आपको क्या करना है, local host W P T U T WordPress admin, ये आपका जो है डैशबोर्ड रहेगा। ठीक है, ये आपने डैशबोर्ड ओपन कर लिया, ये आपकी वेबसाइट हो गई। वेबसाइट के अंदर पिछली वीडियो में हमने क्या किया था, पेजेस को ऐड किया था, मैनेज किया था और डिलीट किया था। अभी इसमें कोई पेज है नहीं फिलहाल, तो एक बार दोबारा से हम पेज क्रिएट कर लेते हैं। पेजेस पे क्लिक किया मैंने, ऐड न्यू पे क्लिक किया, पहला पेज मैंने होम कर दिया, पब्लिश कर दूंगा इसे। सेकंड पेज मैंने कर दिया आपका अबाउट अस के नाम से, पब्लिश कर दूंगा, पब्लिश हो गया ये पेज भी। थर्ड पेज मैं कर दूंगा यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस के नाम से, पब्लिश कर दिया मैंने। रिफ्रेश करेंगे, देखेंगे तीनों पेज यहाँ पे आ गए हैं। एक तो इनका ऑर्डर बिल्कुल अलग है, हमें इनका ऑर्डर चेंज करना है कि हम चाहते हैं पहले होम आ जाए, फिर कॉन्टैक्ट अस, फिर अबाउट अस आ जाए। ठीक है, तो हमें होम और अबाउट अस को स्विच करना है। आप कर सकते हो menues की हेल्प से। menues होता क्या, कहाँ पे होता है, ये देखो बहुत सी वेबसाइट्स होती हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे सैमसंग वेबसाइट ओपन करता हूँ, तो menues क्या होते हैं, जैसे ये नेविगेशन बार में ये menues हैं। ठीक है, आप देख रहे हो, जैसे यहाँ पे all, mobiles, accessories, TV, appliance ये आ गया। देन उसके बाद एक मेन्यू और है, what's new, mobile, tablet, accessories, ये सारे menues हैं जो नेविगेशन बार हैं, यानी जिन पे आप क्लिक करके नेविगेट कर सकते हो दूसरे पेज पे। तो ये आप अपनी वेबसाइट में किस तरीके से ऐड कर सकते हो। तो हमारी वेबसाइट के अंदर हमने menues में तीन ऑप्शन डाले हुए हैं, होम, कॉन्टैक्ट अस और अबाउट अस। इसे मैनेज कैसे करेंगे, सबसे पहले हम मेन्यू क्रिएट करेंगे। अपीयरेंस में जाके menues पे क्लिक करोगे आप, जैसे क्या ये मेन्यू का नाम मांगेगा, तो मैंने नैव बार के नाम से मेन्यू बना रखा है, सही है। नैव बार पे मेन्यू आप बनाओगे, उसके बाद ये दिखा रहा है मेन्यू की सेटिंग। ये सेटिंग अलग अलग थीम्स पे अलग अलग होती हैं, अभी मैं दिखा देता हूँ। अभी बाय डिफ़ॉल्ट सिर्फ यही सिलेक्ट है प्राइमरी मेन्यू, तो मैं इसे क्रिएट कर रहा हूँ, इसमें कोई चेंजेस नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, हमारा मेन्यू क्रिएट हो गया। ऑप्शन दिख रहा है आपको डिलीट मेन्यू, मतलब यहाँ पे क्लिक करके आप इस मेन्यू को डिलीट करके नया मेन्यू बना सकते हो। ओके, अभी क्या हुआ, कोई फ़र्क नहीं पड़ा इस पर, ठीक है, ये सेम वैसे का वैसे ही है। एक सेकेंड, गायब हो गया क्योंकि यहाँ पे ये मेन्यू है आपका, बाय डिफ़ॉल्ट इसमें मेन्यू आया हुआ था, लेकिन हमने अब क्या किया, नया मेन्यू क्रिएट कर दिया। मेन्यू के अंदर हमें सारे पेजेस को वन बाय वन ऐड करना है। किस तरीके से करोगे आप, इस पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करोगे और ऐड टू मेन्यू कर दोगे। मेन्यू पे ऐड हो गया। जैसे ही मेन्यू पे ऐड हो गया तो ये आपको यहाँ पे डिस्प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। जस्ट ए मिनट, ओके, उसे इनेबल करना है वहाँ से। ये आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, सेव मेन्यू करेंगे। सेव मेन्यू जैसे ही आप करोगे तब ऑप्शन डिस्प्ले होने स्टार्ट हो जाएंगे आपके, ठीक है, क्योंकि मैंने मेन्यू ऐड करके उसे सेव नहीं किया था यहाँ पे। अब इसका मतलब क्या है कि जो भी नए पेज आप ऐड करोगे ना इसमें, तो वो ऑटोमेटिक आपके मेन्यू में ऐड होता जाएगा। Automatically add new top level page to this menu. जो भी नए पेज क्रिएट करोगे वो इस मेन्यू में ऐड हो जाएगा। अब बात आती है ऑर्डर की, तो सेम ऑर्डर डिस्प्ले हो रखा है जो हमारी वेबसाइट पे है। हमें ऑर्डर चेंज करना है, हमें क्या करना है, इसे टू द टॉप, ओके, मतलब पेज पे क्लिक किया और down one to the top ऐसे करके हमें इसका ऑर्डर सेट करना है। अब हमें कॉन्टैक्ट अस नीचे चाहिए तो हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करके ये आएगा डाउन वन। डाउन वन जैसे हमने किया तो कॉन्टैक्ट अस क्या हो गया, अबाउट अस के नीचे आ गया। हम इस मेन्यू को सेव करेंगे, यहाँ पे जाके हम रिफ्रेश करेंगे, हो गया ऑर्डर चेंज। इस तरीके से आप क्या है अपनी वेबसाइट के ऊपर menues बना सकते हो, मैनेज कर सकते हो उनके ऑर्डर्स और मेन्यू डिलीट कर सकते हो इस डिलीट ऑप्शन से। अब मैं दिखाता हूँ कि दूसरी थीम्स पे कैसे ये चेंज होता है। फॉर एग्जांपल मैंने अपीयरेंस में थीम पे क्लिक किया, अभी जो मेरी एक्टिव थीम है वो ये वाली है, नेव, सही है। अब मैं कोई और थीम ले लेता हूँ, मान लो ये थीम है मेरे पास 2020, मैं इसे एक्टिवेट कर देता हूँ। थीम एक्टिवेट हो गई, देख रहे हो मेन्यू यहाँ पे आए हुए हैं। अब क्या है, दोबारा जाओ menues पे, अपीयरेंस में गए, menues पे गए, दिख रहा है ऑप्शन चेंज हो गए। यहाँ पे पहले क्या था, प्राइमरी, हेडर, फूटर, वो सब चीज़ें। अब इसमें देखो सोशल भी आ गया, मोबाइल मेन्यू भी आ गया, डेस्कटॉप एक्सपेंडेड मेन्यू भी आ गया। उसका रीज़न ये है कि ये सारे ऑप्शन menues के इस थीम पे अवेलेबल हैं। अभी मैं दिखाता हूँ आपको एक सारे करके। मान लो मैंने फूटर भी कर दिया, सोशल भी कर दिया, डेस्कटॉप भी कर दिया, मोबाइल भी कर दिया, मैंने सारे एक्टिव कर दिए menues. सेव मेन्यू कर रहा हूँ, डैशबोर्ड को रिफ्रेश कर दिया, इसको रिफ्रेश कर दिया। <clears throat> दिख रहे हो एक ऑप्शन आ गया मेन्यू का। उसके अलावा फुटर में भी मेन्यू का ऑप्शन आ गया, जहाँ पे सोशल लिंक होते हैं वहाँ पे भी मेन्यू आ गया आपके। सेम ये होम है, देखो मैं क्लिक कर रहा हूँ, होम आ गया। उसके बाद मैं सेकंड पे क्लिक कर रहा हूँ, आपका अबाउट अस ओपन हो जाएगा। देखिए अबाउट अस ओपन हो गया है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको कहाँ से आ गई, उस ऑप्शन को क्लिक करने से। एक्सपेंडेबल मेन्यू भी आ गया, जैसे ही मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ देखो एक्सपेंडेबल मेन्यू के अंदर भी ये सारी चीज़ें आ गई और सेम सोशल वाले भी यहाँ पे आ गए। ये होम है, ये अबाउट अस है, ये कॉन्टैक्ट अस है, क्योंकि हमने मेन्यू में से सारे ऑप्शन इनेबल कर दिए थे। अब आप धीरे धीरे इन चीज़ों को हटा सकते हो। सोशल, फूटर, एक्सपेंडेबल ये करोगे ना आप सेव, तो देखो ये तीनों मेन्यू गायब हो जाएंगे। ये भी गायब हो जाएगा, ये भी गायब हो जाएगा और ये भी गायब हो जाएगा, क्योंकि हमने उसे हटा दिया ऑप्शन। गया एक्सपेंडेबल, फुटर वाला गया मेन्यू, सोशल वाला भी मेन्यू चला गया। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट थीम के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट मेन्यू डिस्प्ले करने के आपके पास ऑप्शन आएंगे। आप पेजेस को ऐड कर सकते हो, नया पेज जैसे ही ऐड होगा अपने आप ऑटोमेटिक इस मेन्यू में आ जाएगा और यहाँ पे भी डिस्प्ले होगा। उसका रीज़न है ये। अगर आप नहीं करना चाहते नए पेज को ऐड, इसको क्लिक कर दो। अब इस क्या होगा कि जब भी नया पेज बनाओगे वो नया पेज यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा आपका, और आपको उस पेज को सिलेक्ट करके ऐड टू मेन्यू करना पड़ेगा मैनुअली, तब नया पेज जो है इसके अंदर मैनुअली आप ऐड कर सकते हो, क्योंकि आपने ऑटोमेटिक को हटा दिया। So that's it guys, this is for today. I hope you like the video and I hope you will practice everything whatever we have discussed in this session in next uh, after watching this video. मिलते हैं नए टॉपिक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, keep learning, keep searching and keep practicing.